नमस्कार दोस्तों मेरे नाम संदीव वर्मा है और मैं आप लोगों के लिए एक बहतरीन वीडियो यहां पर लेके आया हूँ आप लोगों का स्वागत है मेरे इस चैनल इस टेंड़ इंडिया में तो मैं आज आप लोगों को एक ऐसी एप्लिकेशन के बारे में बताने वाला है कि आप अपने मुबायल पर भी वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं जितनी आसानी से उतनी आसानी से आप इसको लैप्टाव यह पीसी पर भी कर सकते हैं तो वो उस वीडियो का स्वागत उस application का क्या नाम है उस application का नाम जाने से पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि आप लोग इस वीडियो को like, share and subscribe जरूर कर दीजेगा इसके अलावा आप लोग बेल आइकन दबाना बिलकुल मत बूलियागा क्योंकि आप बेल आइकन दबाएंगे तो आपको आने वाली वीडियो के बारे में notification मिलती रहेगी जिससे आपकी वीडियो मिस नहीं होगी तो चलिए सबसे पहले हम chrome पे जाएंगे, chrome पे जाने के बाद में आपको क्या करना है, blue stack play games on pc ये आपको first links दिखाई दरी होगी, इस first link को आपको click करना है, simple click करना है और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ download के button पर click करना है, जैसे ही आप download के button पर click करोगे, तो आपके सामने यहाँ पर इस तरह से file open हो जाएगी, इस file पर आप double click कर दोगे, ये install होना start हो जाएगा, install होने के बाद में, ये मैंने पहले से install कर लिया था, इसमें काफी समय लगेगा, आपके पास में अच्छा internet होगा, तो वो जल्दी से install हो जाएगा, फिर आपको क्या कर जाना है, जब install हो जाएगा, तो आप blue stack को open कर लिजेगा, blue stack open होने के बाद में, आपको कुछ इस तरह का interface दिखाए देगा, यहाँ पे आपको all games पे जाना है, all games में जाने के बाद में आपको google play store पे जाना है, आप यहाँ पे google play store पे चले जाओगे, और यहाँ पे आपको उस application का नाम डालना है, VN, VN के बारे में आपने सुना होगा, VN video editing application है, जो आपकी mobile पे भी चलती है, और आपके laptop पर भी चलती है, बहुत ही असानी से, इस तरह से, इस तरह से आप इसको यहाँ से play on app लेया, यहाँ पे download का option आएगा, आप इसे install का option आएगा, आप यहाँ स install कर लेंगे, मैंने इसको भी पहले से install कर लिया है, ताकि यहाँ पर समय वेश्ट ना हो, और मैं आपको आसानी से पहले से आराम से बता सकूँ, तो जब आप इसको install कर लोगे, तो आपके सामने कुछ इस तरह से desktop पे VN की application open हो जाएगी, इसको आपको double click करना हो, और इस वीडियो में बता दूँगा, आपको comment box में डालना है, कि आपको mobile पे सीखना है, या फिर desktop पे सीखना है, जिस पे भी आप बताओगे, मैं उस पे एक वीडियो बना दूँगा, desktop के लिए भी, या mobile के लिए भी, जैसे आप कहेंगे, तो मैं दोनों के लिए बना तो इस तरह से आपके पास में ये वीएन का application open हो रहा है, थोड़ा सा system slow है, आप थोड़ा सा wait कर सकते हैं, यह देगे दोस्तों, यहाँ पर ये open हो गया, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि आपके यहाँ पर projects, your projects, ठीक है, क्या के project है मारे पास में, आप यहाँ पर plus प यहाँ पर आपको new project पर click करना है, new project पर आप click करोगे तो आपके पास में इस तरह का interface मिल जाएगा, अब यहाँ पर आपको video कैसे लानी है, क्योंकि यहाँ पर कोई option तो दिख नहीं रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको आप simply drag and drop कर सकते हैं, अगर आपने कोई video डाउनलोड की हो, तो आप उस video को drag and drop कर सकते हो, आप simple यहाँ से जाकर, drag and drop कर दिया, जब आप drag and drop करोगे तो आपको यहाँ पर इस video की, यह video यहाँ पर आजाएगी और इसे आप next पर click करोगे, next पर click करते ही, आपके सामने इस तरह का कुछ interface open हो जाएगा, यहाँ पर आपका interface open हो गया, अब आप यहाँ से इसको edit कर सकते हैं, यहाँ पर आपको title डालना है, photos डालना है, जो भी डालना है, वो आप अपने हिसाब से अपनी video को edit कर सकते हैं, अरे भाई, उसके जवाब से तो Google भी पीछे रह जाता था, और इसलिए कम से कम सुमित राजी के घर में तो किसी को भी Google की जरूती नहीं पड़ती थी, जब भी घर में कोई बात चलती, कोई कुछ भी कहता, फुल वीडियो एडिटिंग कैसे करनी हैं, वो भी मैं आपको बता दूँगा, यह वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो, तो लाइक से रहें सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलिएगा, नमस्कार दोस्तों, जाहिएंद